दोस्तों, स्वागत है आप सभी का बिहार समाचार में। दोस्तों, चलिए बिहार के तमाम पंद्रह बड़ी खबरों के बारे में इस वीडियो में जानते हैं। तो फटाफट से आप सभी कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं कि आप बिहार के किस जिले में रहते हैं। साथ ही अपनी तरफ से आप इस वीडियो को एक प्यारा लाइक जरूर कर दें। साथ ही आपके मन में अगर कोई भी सवाल हो तो आप हमें नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर पूछें।
आज की सबसे पहली खबर, नीतीश सरकार का बड़ा फैसला, सोलर लाइट से जगमग होगी गांवों की गलियां और सड़कें, जाने कब शुरू होगा काम।
जी हाँ, बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार के महत्वाकांक्षी सात निश्चय योजना दो के तहत अब राज्य के गांवों के रास्ते और महत्वपूर्ण स्थान सोलर लाइट से रोशन होंगे और इस योजना का क्रियान्वयन इस वर्ष 15 अप्रैल से शुरू कर दिया जाएगा। मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने गुरुवार को यहां वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से मुख्यमंत्री सात निश्चय योजना दो के अंतर्गत मुख्यमंत्री ग्रामीण सोलर स्ट्रीट लाइट योजना की प्रगति की समीक्षा के लिए आयोजित बैठक में अधिकारियों को निर्देश देते हुए कहा कि मुख्यमंत्री ग्रामीण सोलर स्ट्रीट लाइट योजना का क्रियान्वयन 15 अप्रैल से शुरू करें। इसकी शुरुआत होने से गांवों के रास्ते और महत्वपूर्ण स्थान सोलर लाइट से रोशन होंगे। बड़ी खबर, बिहार में मौसम विभाग का अलर्ट, नहीं मिलेगी ठंड से राहत, कई जिलों में बारिश की चेतावनी। जी हां, पटना सहित बिहार के कई जिलों में तापमान में उतार चढ़ाव का सिलसिला जारी है। राज्य के कई जिलों में सर्दी के मौसम के दौरान बीते दिनों बारिश देखने को मिली है। वहीं अब मौसम का मिजाज बदल गया है। राज्य में पूर्वी हवा बंद होकर पछुआ चलने लगी है। पर्वतीय राज्यों से आ रही पछुआ हवा से पटना सहित पूरे राज्य के अधिकतर जिलों में कोल्ड डे की स्थिति बनी हुई है। वहीं मौसम विभाग ने बिहार के कई जिलों में अगले 24 घंटे के लिए बारिश की संभावना जताई है। अगली बड़ी खबर, बिहार में कक्षा एक से आठ तक की परीक्षा जरूर होगी, शिक्षा मंत्री विजय चौधरी ने कही साफ बात, तैयारी में लगा है विभाग। जी हाँ, बिहार के शिक्षा मंत्री विजय कुमार चौधरी ने कहा कि राज्य में कक्षा एक से लेकर आठ तक की परीक्षा जरूर ली जाएगी। हम पूरी परिस्थितियों का आकलन सूक्ष्म तरीके से कर रहे हैं। बिहार में भी कोरोना की स्थिति सामान्य है। अगर ऐसी स्थिति रही तो परीक्षाएं जरूर ली जाएगी, इससे बच्चों की पढ़ाई मजबूत होगी। उन्होंने इस ओर भी इशारा किया है कि इसके लिए आरटीई के नियमों में कुछ बदलाव करना पड़े तो किया जाएगा। बता दें कि पिछले वर्ष नियमों को शिथिल कर बच्चों को प्रमोट किया गया था। कोरोना की वजह से स्कूल लंबे समय तक इस साल भी बंद रहे और बच्चों की पढ़ाई बाधित हुई है। सरकारी स्कूलों के ज्यादातर छात्र ऑनलाइन पढ़ाई नहीं कर सके हैं और उनका सिलेबस भी पूरा नहीं हो पाया है। जानकारी है कि कक्षा एक से आठवीं तक के बच्चों की परीक्षा लेने को लेकर विभाग में मंथन जारी है।
अगली बड़ी खबर, लालू प्रसाद अभी बने रहेंगे आरजेडी के राष्ट्रीय अध्यक्ष, अक्टूबर में होगा दिल्ली में राष्ट्रीय अधिवेशन। जी हाँ, लालू प्रसाद यादव राजद के राष्ट्रीय अध्यक्ष बने रहेंगे। तमाम अटकलों को खारिज करते हुए पार्टी नेता अब्दुल बारी सिद्दीकी ने कहा है कि अभी पार्टी में किसी प्रकार का संगठनिक फेरबदल नहीं होने जा रहा है। अक्टूबर में पार्टी का राष्ट्रीय अधिवेशन होगा, उसमें राष्ट्रीय अध्यक्ष का चुनाव होगा। साथ ही आपको बता दें कि पूरे बिहार में राजद का 26 फरवरी से सदस्यता अभियान चलाया जाएगा। सदस्यता अभियान 20 जून 2022 तक चलेगा। वहीं राज्य कार्यकारिणी का चुनाव 22 सितंबर को होगा। अगली बड़ी खबर, बिहार में मसालों के बाद अब खाद्य तेल भी उबले, सरसों तेल के साथ रिफाइन हुआ महँगा। जी हाँ, राज्य में मसालों के बाद अब खाद्य तेलों के भाव भी बढ़ गए हैं। रिफाइन का भाव सौ रुपये प्रति लीटर उछल गया है। इसके साथ ही सरसों तेल का न्यूनतम भाव भी पाँच रुपये तेज हो गया है। इससे रसोई घर का बजट और बढ़ जाएगा। जाहिर है कि महँगाई से लोगों को परेशानी भी बढ़ेगी। जनवरी महीने में मसालों के भाव तीस रुपये प्रति किलो तक बढ़ गए थे। अब खाद्य तेलों पर भी महँगाई की मार पड़ी है। सोया रिफाइंड का भाव दस रुपये प्रति लीटर बढ़ गया है। अब इसका न्यूनतम भाव एक सौ पैंतीस से बढ़कर एक सौ पैंतालीस रुपये और अधिकतम भाव एक सौ पैंतालीस से बढ़कर एक सौ पचपन रुपये लीटर पर पहुंच गया है। वहीं पाम रिफाइंड का भाव भी दस रुपये प्रति लीटर बढ़कर एक सौ पच्चीस रुपये पर पहुंच गया है। अगली बड़ी खबर, खान सर के बिहार से बाहर जाने पर पाबंदी, पटना के थाने में पूछताछ जारी। जी हाँ, बिहार के चर्चित यूट्यूबर और टीचर खान सर पर पुलिस ने राज्य के बाहर जाने पर रोक लगा दी है। आरआरबी एनटीपीसी के छात्रों के हंगामे और छात्रों को भड़काने का आरोप खान सर पर लगा है। इसी सिलसिले में पुलिस ने उनसे पूछताछ की है। बुधवार देर रात पटना के पत्रकार नगर थाने में खान सर को बुलाया गया था। आंदोलन भड़काने को लेकर खान सर पर प्राथमिकी हुई थी। एफआईआर दर्ज होने के बाद पहली बार वह थाने पहुँचे थे। वहां पुलिस ने उनसे पूछताछ की। इसके बाद उन्हें नोटिस पर हस्ताक्षर करवाए। प्रशासन ने उन्हें सख्त हिदायत दी है कि कहा है कि जब तक जांच की प्रक्रिया पूरी नहीं हो जाती है तब तक वह बिहार से बाहर नहीं जा सकते हैं। उन्हें सबूत के साथ छेड़छाड़ करने और गवाहों को धमकाने को लेकर भी हिदायत दी गई है। इसके साथ ही खान सर को पुलिस का सहयोग करने के लिए कहा गया है। अगली बड़ी खबर, पटना हाईकोर्ट में प्राइमरी स्कूल हेडमास्टर नियुक्ति मामले पर सुनवाई, सरकार को हलफनामा दायर करने का निर्देश। जी हां, पटना हाईकोर्ट में राज्य के राष्ट्रीयकृत प्राइमरी स्कूल में प्राइमरी स्कूल हेडमास्टर के पद पर भर्ती के लिए नियम के तहत निर्धारित शर्तों के मामले पर सुनवाई 21 अप्रैल 2022 को की जाएगी। चीफ जस्टिस संजय करोल की खंडपीठ ने सुनवाई करते हुए राज्य सरकार को फिर चार सप्ताहों की मोहलत हलफनामा दायर करने के लिए दिया गया है। साथ ही कोर्ट ने याचिकाकर्ताओं को राज्य सरकार द्वारा दायर हलफनामा का जवाब देने के लिए दो सप्ताह की मोहलत दिया है। पूर्व में कोर्ट ने याचिकाकर्ता एसोसिएशन के सदस्य को शर्तों के साथ चयन, नियुक्ति और भर्ती में भाग लेने की अनुमति दी थी, लेकिन कोर्ट ने इस मामले को कुछ शर्तों भी रखा था। इनके रिजल्ट की घोषणा की जाएगी, लेकिन इस पर कार्रवाई नहीं होगी।
ये कोई राइट या एक्टिविटी का दावा नहीं करेंगे। बड़ी खबर, राज्य में अगर आप 22 स्कूटी रखे हैं तो जरूर कर लीजिए ये काम। बिहार में परिवहन विभाग ने मार्च पर किया है फोकस। जी हाँ, अगर आपके पास भी कोई मोटर बाइक, स्कूटी जैसे दो पहिया वाहन है तो जान लीजिए कि आपकी लापरवाही अब बिल्कुल नहीं चलने वाली है। राज्य के परिवहन विभाग ने सड़क हादसों में हो रही मौतों को कम करने के लिए अभियान छेड़ दिया गया है। आपको बता दें कि परिवहन विभाग ने इस साल मार्च तक दोपहिया वाहन चालकों को शत प्रतिशत हेलमेट पहनने का लक्ष्य तय किया गया है। हेलमेट नहीं पहनने वालों के खिलाफ समय समय पर अभियान भी चलाया जा रहा है। पिछले एक वर्ष में दोपहिया वाहन चालकों से जुर्माना मद में 19 करोड़ इकहत्तर लाख की वसूली हुई है। इसमें परिवहन पदाधिकारियों ने 31 लाख अड़तीस हजार तो पुलिस ने 19 करोड़ 40 लाख की वसूली की है। दरअसल दो पहिया वाहन पर दो ही लोगों को बैठने की अनुमति होती है और दोनों को हेलमेट पहने रहना अनिवार्य है, लेकिन छोटे शहरों में अक्सर पुलिस भी इस पर ध्यान नहीं देती है, लेकिन अब ऐसा नहीं चलेगा। अगली बड़ी खबर, सीबीएसई स्कूल में दो बार होगा प्री बोर्ड टेस्ट, कमजोर छात्रों को मिलेगा मौका। जी हाँ, सीबीएसई से मान्यता प्राप्त स्कूलों में इस बार दो प्री बोर्ड टेस्ट लिया जाएगा। गुरुवार से राजधानी के कई स्कूलों में प्री बोर्ड टेस्ट आरंभ हो गया है। इसके बाद बच्चे आगामी 26 अप्रैल से आयोजित होने वाले टर्म टू की मुख्य परीक्षा में शामिल होंगे। वहीं कुछ स्कूलों में सोमवार से प्री बोर्ड की परीक्षा आयोजित की जाएगी। एसोसिएशन ऑफ पब्लिक स्कूल के अध्यक्ष डॉक्टर सीबी सिंह का कहना है कि प्री बोर्ड टेस्ट हर बच्चे के लिए जरूरी है। इससे बच्चे का बोर्ड परीक्षा से पहले एक मूल्यांकन हो जाता है। अगर किसी विषय में बच्चा कमजोर है तो उसे दूर करने का मौका मिल जाता है। साथ ही उन्होंने कहा कि एक प्री बोर्ड की परीक्षा फरवरी में एवं दूसरा प्री बोर्ड की परीक्षा मार्च में लेने का निर्णय लिया गया है। पहले प्री बोर्ड में जिस टॉपिक में बच्चे कमजोर होंगे उसे दूर कर दूसरे प्री बोर्ड में बैठने का मौका दिया जाएगा। इससे बच्चों की पढ़ाई के प्रति गंभीरता होगी। अगली बड़ी खबर, भाजपा के बागी एमएलए सुरेंद्र सिंह को मिला नाव का सहारा, मुकेश सहनी की वीआईपी की तरफ से आज करेंगे नामांकन। जी हां, बलिया के बरैया सीट से भाजपा विधायक सुरेंद्र सिंह को चुनाव लड़ने के लिए नाव का सहारा मिल गया है। मुकेश सहनी की पार्टी वीआईपी ने सुरेंद्र सिंह को अपना प्रत्याशी बनाया है। सुरेंद्र सिंह आज बतौर वीआईपी प्रत्याशी नामांकन दाखिल करेंगे। भाजपा ने इस बार कुछ चुनिंदा विधायकों को ही टिकट काटे हैं, इसमें सुरेंद्र सिंह भी शामिल है। अपने बयानों को लेकर हमेशा चर्चा में रहने वाले सुरेंद्र सिंह की जगह मंत्री आनंद स्वरूप शुक्ल को बलिया और बरैया सीट से मैदान पर उतारा है। टिकट कटने के बाद से ही सुरेंद्र सिंह ने बगावती रुख अख्तियार कर लिया था।
अगली बड़ी खबर, बिहार में बिजली को लेकर सोशल सर्वे, सैतालीस प्रतिशत लोगों ने कहा स्मार्ट मीटर लगाने के बाद 30 प्रतिशत तक बढ़ गया है बिजली बिल। जी हाँ, बिहार सरकार अन्य राज्यों से महंगी बिजली देने के बाद भी उपभोक्ताओं को सुविधा नहीं दे पा रही है। हर काम के लिए दौड़ना पड़ रहा है। स्मार्ट मीटर की रफ्तार काबू से बाहर है, शिकायत पर कोई कार्रवाई नहीं हो रही है। बिहार में बिजली को लेकर कराए गए सोशल ऑडिट में यह बड़ा खुलासा हुआ है। बिहार में सामाजिक सर्वे की विशेष टीम और आई डिजिनेक्स डिजिटल मार्केटिंग के सर्वे में इकहत्तर प्रतिशत लोगों ने बिहार में बिजली को लेकर सुविधा देने में सरकार को फेल बताया है, जबकि सैंतालीस प्रतिशत लोगों ने कहा है कि स्मार्ट मीटर लगाने के बाद तीस प्रतिशत तक बिजली का बिल हाई हो गया है। अगली बड़ी खबर, बिहार लोक सेवा आयोग ने इकतीसवीं न्यायिक सेवा के मुख्य परीक्षा का रिजल्ट किया जारी। जी हां, बिहार लोक सेवा आयोग ने गुरुवार को इकतीसवीं न्यायिक सेवा का मुख्य परीक्षा का रिजल्ट जारी कर दिया है। आयोग की ओर से छह सौ इक्यानवे रिजल्ट जारी किए गए हैं। इन छात्रों का साक्षात्कार के बाद फाइनल चयन किया जाएगा। यह परीक्षा दो सौ इक्कीस पदों के लिए की गई थी। आयोग ने परीक्षा संबंधित जानकारी वेबसाइट पर उपलब्ध करा दी है। छात्र अपना रिजल्ट आयोग की वेबसाइट पर देख सकते हैं। मुख्य परीक्षा के लिए बाईस सौ तेईस उम्मीदवार ने परीक्षा दी थी। अगली बड़ी खबर, बिहार में बाघों की संख्या इकतीस, पिछले तीन वर्षों में छह की मौत। जी भाजपा सांसद एवं राज्य के पूर्व उप मुख्यमंत्री सुशील कुमार मोदी ने एक प्रश्न के उत्तर में केंद्रीय पर्यावरण, वन एवं जलवायु परिवर्तन मंत्री भूपेंद्र यादव ने बताया कि बिहार वाल्मीकि टाइगर रिजर्व में 2018 के आकलन के अनुसार बाघों की संख्या इकतीस है। पिछले तीन वर्षों में कुल छह बाघ की मृत्यु हो गई है। वर्ष 2019-20 में एक एक तथा 2021 में चार बाघों की मौत हो गई है।
बड़ी खबर, बिहार के कई इलाकों में बंद हो जाएंगे बोरिंग, जानिए नई योजना के तहत कैसे तय होंगे क्रिटिकल जोन।
जी हाँ, बिहार सरकार की ओर से जल जीवन हरियाली अभियान चलाया जा रहा है, जिसके बाद राज्य में पिछले दो वर्षों में भूजल की स्थिति बेहतर हुई है। बावजूद इसके सभी लोगों को पानी नियमित मिले, इसको लेकर राज्य सरकार एक नई योजना तैयार कर रही है। इसमें वैसे सभी क्षेत्र को चिन्हित किया जाएगा जहां भूजल में लगातार गिरावट हो रही है और उसके बाद वह क्रिटिकल जोन में तब्दील हो गया है। वहां के सरकारी एवं निजी बोरिंग को बंद कर सरकारी जलापूर्ति योजना से पानी पहुंचाया जाएगा। इसको लेकर लघु जल संसाधन ने एक प्रस्ताव तैयार किया है, जिसमें पीएचडी व अन्य विभागों को भी जोड़ा जाएगा। इसकी पूरी तरह से शुरुआत राजगीर से करने की संभावना है।
आज के लिए आपका सवाल बताएं कि बिहार में स्मार्ट मीटर लगने के बाद बिजली के बिल में बढ़ोतरी हुई है या नहीं, इसका जवाब आप हमें नीचे कमेंट करके जरूर बताएं।